प्रभातखाबर.com विश्वास वही रवतार नहीं यड़ों, सटक और रियल नेटवर्क के साथ राज की अर्थव्यूस्ता के तमाम मजबूत पहलों को सामने रखा यूपी को वन ट्रियन डॉलर की एकनोमी बनाने की इस मुहीम के लिए योगी सरकार अमेरिका सिंगापूर समेट कई देसों में रोड़सों करेगी और योगिोगबिकास के मंट्री से नंदकुपाल गुप्ता मंदी जी सोक्सनलगुमध्यम बिभाग के मंट्री से राकेश पचान जी और योगिबिकास के राज्यमंट्री सी जस्वन सिंग स coupe अर्थ सिन्गी जी प्रदेश के मुख्य सचिव सी दुर्गा संकर मिस्टर जी किर्शित बादन आयुप्त सी मनोच कुमार सिंग जी अवस्थापना और अध्योगिक विकास आयुप्त सेरविंदु कुमार जी मुख्यमंत्री कारेले में प्रमुख्यस जी से स्पी गोयल जी ठिक्की के अध्यक्स सी सुब्रकांत पांडा जी उपाध्यक्स CII सी संजीव पुरी जी आज के से कर्टेन बेचन समारो में उपस्तित एक्सलेंसेज एंबैस्टर्स हाई कमिशनर्स और द्योगित जगत से चुड़े भे सभी हमारे प्रतरिधिकन भारत सरकार के विभिन मंत्रालियों के सभी समानित सच्यूग PSU से टुड़े भे सभी CO, CMDs और मेडिया से टुड़े भे सभी उपस्तित मानुभाव मैं आप सब का आज के समारो में हिरदे से स्वागत करता हूँ उत्तरब्रदेश एक प्रकतिसील और परिवर्तन कारी यात्रा के सिखर पर है आदरियों प्रधान मंत्री से नरंद्र मोधी जी द्वारा निर्धारित आत्म निर्भर भारत के विजन का काया कल्प का एक प्रमुक स्थम्बे भी उत्तरब्रदेश है मानिय प्रधान मंत्री जी ने रिफोर्म प्रफोंता प्रास्थों के मंत्र को उत्तरब्रदेश ने अक्सर सा लागू किया है बिगत साड़े पांच वर्स के दोरान राज्य सरकार ने आर्थिक विकास यों संब्रदी के सामे अनेक महत्तोफण कदम उठाए है प्रदेश ने सक्सम नीतिकत समर्थन यों विश्वस्तरिय बिन्यदी धाचा प्रदान करने अपने कारो करके प्रदेश के अंदर एक कारोबारी माहोल धी बनाने में सभलता प्राप्त की है आधने प्रदान मंत्री जेके संकल्प के अनरूप भारत की अर्थ विवस्ता को फाइब टिलियन डॉलर के अर्थ विवस्ता बनाने के लिए उत्तरबले जैसे राज्य को ग्रोथ हिंजन के रूप में अपनी भोमिका का निर्वहन करना है इसके लिए राज्य सरकार ने वन टिलियन डॉलर एकॉनोमी के आगामी पांच वर्से के अपने कारिक्रम को आप सब के सामने प्रस्पुत किया है इस उत्तरब्देश में हमारी सरकार आगामी दस से बारा फरवरी दोजार तेईस तक तेईस को उत्तरब्देश के राजधानी लखनों में ग्लोबल इन्वेश्टर समिट कायूजन कर रही है ताकि उत्तरब्देश में उपलब्ध असीम व्योसाई का उस्वरों को प्रदर्शित करते भी बैस्विक ब्यापारिक स्वंदाय को प्रदेश के आर्थिक विकास में सयोग करने के लिए एक एकिकर्ट मंच प्रतान किया जा सके इस तीन दिवस्य दैस्विक सम्मेदन में विश्वस्तर के नितिन धारक, कॉर्परेट जगत के सीर्स, कैप्टेंस, ब्यापारिक प्रतिनिधी मंडलों, एकैडिमिया, विचार मंचों यों प्रपुद्ध जनों द्वारा प्रतिभाग करते वे विवसाइक संभावनाओं यों सहभागता के उस्वरों पर सामी कुरुप से मंधन क्या जाएगा आज इस कर्टें लेजन समारों में मुझे उप्चारी कुरुप से ग्लोबल इन्वेर्शन समित की घोशना करते वे अत्यंत प्रसंता के अन्भोती हो रही है मैं बैश्विक और रास्तिय व्यापारिक संभाई से हमारी इस अभिहान में समर्थन का अन्गोध भी करता हूँ मैं आपको अउगत कराना चाहूँगा कि अब तक समर्थन ये तो हम 40 से दिक तेसों से संपर्ख कर चुके हैं इसमें से समिट के भब्यायोचन में हमारी साथ भागिदार करने के लिए लगभग 21 देशों से हम लोगों ने उसमें सहभागता के लिए अन्डोध किया है इसमें नीदरलेंड्स, डेनमार्क, सिंगापूर, फ्रांस, यूनैटेड केंडम यो मौरिसस ने हमारी साथ सहभागता ही तो अपनी सहभागता भी दखती की है ग्लॉबल इंडिस्टर समिट 2023 की और अग्रसर उत्तरपदेश सरकार 18 देशों और भारत के साथ पन्मुक नगरों में रोड सो का यूजन भी करने जा रही है ताकि उत्तरपदेश में पलब्द असीम आउसरों का प्रसार करते भी निवेश को आकर सित क्या जा सके अन्य देशों के महा महीम राज़दुतों यो मुच्चायुकतों से मैं रोड करना चाहूंगा कि वे भी उत्तरपदेश आए और हमारे साथ प्रदेश के दिकास ले भागिदार करते भी इस ग्लोबल समिट को सफल बनाने में अपना योगदान दे हमारी इस प्रियास में बहुमुल्य स्योग प्रदान करने के लिए मैं भारत सरकार ता सारुनित छेटर की प्रतिस्थित काईयों के प्रति भी आभार बेक्त करता हूं उत्तरप्रदेश सरकार ने IT, ITS, डेटा सेंटर, ESDM, डिफेंस, एंड एरोस्पेस, प्लैक्टिक वेकिल, वैर हाॉसिंग यम लाजिस्टिक्स, टुरिजम, टेक्स्टाइल, में MSME सहित बिभिन छेत्रों में निवेस आकर्षित करने के लिए लगभग 25 नीटियों को तयार करके नीटि संचालित सासन के माध्यन से और द्युकिक विकास के लिए एक समग्र पारस्तित की तंत्र बनाने के लिसा में अनेक सधारात्मक कदम उठाए हैं अपने निवेसक सैभाग्यों के लिए इन डिश्टल प्लेटफॉर्म्स युँम अनेक नीकियों का अनावरण करते भे मुझे आज प्रसंता भी हो रही है इस फ्लैक्सिप इंवेस्मेंट समिट के माध्यम से राज्य सरकार का धे निवेसक संदाए के बीट उत्तर प्रदेश के निवेस आकर्शन को सुनिर्ड करने युम राज्य के सरसमावेसी विकास ही तो अउस्षरों का सिर्जन करना है जैसा क्या आप जानते हैं उत्तर प्रदेश प्रकिर्टि और प्रमात्मा की किरपा का असीन संभावनावला प्रदेश है रणिक रूप से राज्टे राज़भानी छेत्र के निकट इस्तित होने और देश की सबसे बड़ी आवादी का राज्य होने के करण प्रदेश देश का सबसे बड़ा उभोगता बाजार भी है भारत की सबसे बड़ी अर्थविवस्ता में से एक होने के नाते उत्तरप्रदेश रास्टिये सकल घरिल उत्तपाद में आज पृस्थप का योगदान भी करता है वर्तमान में उत्तरप्रदेश देश की दूसरी बड़ी अर्थविवस्ता की रूप में अपने आपको स्थापित करनी की ओर तीजिस से एक रसर है हमारी सरकार ने राज्य में कानून का सासन स्थापित किया है अपराधियों मपराधियों के परती जीरो टॉलेंस की नीति के माध्यम से हमने अपने इन्वेस्टर पार्टनर्स को और जोगिक सुरक्सा की परती आस्वस्त किया है आजप्रदेश इस अब डूइंग बिसनेस के लक्से को प्राप्त करते हुए देश में निवेश के सबसे आकरसक गंतब के रूप में दुनिया का निवेश अपने ओप आकरसित कर रहा है राजय सरकार इस अब डूइंग बिसनेस के साथ ही इस अब स्टार्टिंग बिसनेस पर भी पुरा ध्यान दे रही है प्रोएक्टिब इन्वेस्टर कनेक्ट ता हैंड होल्डिंग के लिए हमारी सरकार ने M.O.U. पर हस्ताक्सर करने यह उनके कार्यानिवन की निग्रानी के लिए एक नहीं ऑनलाइन प्रणाली निवेस सार्थी विक्सित की है साथी एक ऑनलाइन इंसेंटिब मैनिस्मेंट सिस्टम का भी विकास किया है प्रदेश सरकार द्वारा सिंगल विंडो निवे स्मित्र पोर्टल के माध्यम से उद्यमियों को ओन्लाइन डूप से समयबद स्वीकृतियां युम अनाप्तियां उपलब्द कराई जा रही हैं प्रदेश सरकार सडक वायू जल और रेल नेटवर्क के माध्यम से निर्वाद कनेक्टिविटी सुनिशित करने के लिए विस्वस्तर ये बन्यादे धांचे का तेजी से जिकास कर रही है इसमें उत्योगों को बैस्चिप्यम घरिलू बजारत तक पहुँच बनाने में लॉजिस्टिक की स्वलब्दा बढ़ेगी 16,000 किलोंतर की कुलनमबाई के साथ ही उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क प्रदेश में अफलब्द है Western Dedicated Freight Corridor का 8.5 प्रिसद तैस्टन Dedicated Freight Corridor का 57 प्रिसद छेत्र भी हमारी राज्यमें राज्य से गुजरता है दोनों फ्रेट कॉरिडोर का जंट्षन उत्तर प्रदेश के दादरी ने ग्रेटर नुएड़ा में उपलब्द है देश के सबसे विश्टित राश्टिय राजमार्ग नेटवर्क में से एक होने के साथ नाते प्रदेश ने तेरा वरतमान यों आगामी एक्सप्रेस वेज के साथ स्वेयम को एक्सप्रेस वे प्रदेश राज्य के रूप में भी अस्थापित किया है प्रदेश में 6 एक्स्प्रेस वे पूर्ण हो चुके हैं जबकि साथ विकास के विभिन्न चड़नों में हैं एक्स्प्रेस वे पुरी राज्य में मैनिफेक्चरिंग केंद्रों को निर्बाद कनेक्टिविटी प्रदान करते हैं लखनो वारानसियों कुसी नगर में मौजूदा अंतराश्टी हवाई अड़ों ता जेवर जनपत दोतमबुद नगर पयुत्या में अंतराश्टी हवाई अड़ों के विकास होने के बाद उत्तरप्रदेश पांच अंतरास्तिय हवाई अड्डों वाला देश का एकमात राज्य बनने जा रहा है जेवर में पांच जार हैक्टियर भूं में विक्षित हो रहा नोईडा अंतराश्तिय हवाय अड़ा बारत का सबसे बड़ा अंतराश्तिय हवाय अड़ा बनने जा रहा है वायु मार्क की घरेलू कनेक्टिविटी के लिए रीशनल कनेक्टिविटी स्कीम के अंतरगत प्रदेश में साथ एरपोर्ट का संचालन भी किया जा रहा है आठ ने एरपोर्ट पाइपलाइन में हैं इसके अतरग्ट घरेलू यार कनेक्टिविटी के लिए बीश से धिक मार्गों का चिनित किया गया है इस लाबने बिर्दी के लिए पर्मुक पूर्वी निर्यात केंद्रों जैसे प्रयागरास्ता वारानसी को हल्दिया बंदरगा से जोडने वाला देश का पहले का प्रथम इनलेंड वाटरवे विक्सित किया जा रहा है इसका वारानसी से हल्दिया तक लगभग 1100 किलो मिटर लंबा जलमार्ग राज्य में पहले से संचाली थे समुत्री बंदरगाओं पर निर्यात होने वाले माल के आवा गमन को सुद्धा जनक बनाने के लिए हमारी सरकार ड्राइपोर्ट्स के विकास को भी बढ़ावा दे रही है उत्रप्रदेश में मौजूदा लाजिस्टिक इंफरस्टरक्चर में मुरादाबाद रेल से जुड़े सयुंत गहीलू एक्जिम टर्मिनल कानपूर में रेलवे से जुड़े निजी फेट टर्मिनल पाइनलेंड कंटेनर डीपो दादरी टर्मिनल पर इनलेंड कंटेनर विपो समलित है वारानसी में मल्टी मोडल टर्मिनल गाजीपूर राजगाट राम नगर वारानसी यों प्रियागराश टर्मिनल पर राश्तिय जनमार्ग नंबर एक के किनारे विविन फ्लोटिंग टर्मिनल संचाली थे दादरी गौतम गुदनगर में मल्टी मोडल लाजिस्टिक हब वोडाकी में मल्टी मोडल टांस्पोर्ट हब भी विक्सित किया जा रहा है जिससे इस सेक्टर को और बढ़ावा मिलेगा वारानासी में सौ एकड़ भूमी में भारत का पहला फेट विलेज विक्सित हो रहा है पूर्वी उत्तर प्रदेश के निव्यात केंद्रों को पूर्वी भारत के बंदर गाउं से जोडने वाला या गाउं इन बाउन वा आउटबाउंड कार्गो के लिए ट्रांस सिप्मेंड हब की रूप में कारे करेगा उत्तर प्रदेश देश का एकमात राच्चे है जिसमें पांस सहरों में मेट्र मेट्रो रेल सुर्धापलब्द है आगरा में मेट्रो रेल का धिर्मान युदस्तर पर जाली है खापना भी की गई है जिसके प्रणाम सरोप सभी जन्पदों को दिर्बाद विद्दुत के आपूर्ती हो रही है उद्यमें अपनी इकाईयों प्रणाम स्वकमता पुर्वग लगा सके इसके लिए प्रणाम में लैंड बैंक के माद्गन से प्रयाप भूमी उपलत है उत्रप्रदेश भारत की फूट बास्केट की रुप में जाना जाता है प्रट्रदेश में खाध्यान दूद टा गन्य का सबसे बढ़ा उत्पादक है प्रदेश इतनील उत्पादन में भी देश में प्रफमस्थान पर है उत्तरप्रदेश के पास MSME चेत्र का सबसे बड़ा देश है पुर्तमान में राज्य में लगभग 90 लाग MSME यूनिट हैं जो देश में सरवाधिक हैं MSME चेत्र को सुदेड बनाने के लिए राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी 75 जन्पतों के लिए परमपरागत्यम विसिष्ट उत्पाद चिन्मित कर एक जन्पद एक उत्पाद योजना लागू की है इस योजना के प्रभावी क्रियान्विन का ही प्रिणाम है कि प्रदेश में निर्यात में रिकॉर्ड वरुत्री हुई है इसले पांच वर्सों में निर्यात उत्तर प्रदेश का दुबना हुआ है हमारा प्रदेश विश्व प्रसिद्ध भधोई कालिन कलस्तर वारानाशी सिल्क कलस्तर सही भारत के प्रमुक टेक्स्टाइल केंद्रों में से एक है उत्तर प्रदेश भारत का तीसरा सबसे बड़ा फैप्रिक उत्पादक है ता फैप्रिक उत्पादन कताई गुनाई परिधान डिजाइन यो मैनिफेक्टरिंग के कई औसर प्रदान करता है उत्तर प्रदेश भारत का फिर्देश भी है जहां देश के प्रमुक आध्यात्मिक, धार्मिक, पौरानिक और सांस्कृतिक पेंद्रों के साथ ही अनेक नैसग्रिक अस्थल है यह सभी अस्थान बड़ी संख्या में देश और विदेश से प्रड़कों को आकरसित करते हैं इसके तिश्टिकत प्रेटन भी एक प्रात्मिक सेक्टर है जिसमें प्रदेश निवेशक कों के लिए सयोग का एक प्रमुक कंतब भी हो सकता है अमारी सरकार नई प्रेटन नीति के माध्यम से रामैन सरकीट, क्रिष्णा सरकीट, बुतिश सरकीट, वाइल लाइप यूम एको टुरिजम सरकीट, बुंदेलखन सरकीट, महावारत सरकीट, सक्ति पीट सरकीट, आध्याक्मिक सरकीट, सूफिक सरकीट, क्राप्ट सरकीट जैसे अनेक ने प्रेटन गंतरप्यों का विकास भी कर रही है Electronics अम ITS सेक्टर में उत्तरप्रदेश का भारत के कुल Mobile Manufacturing में लगभग 45 प्रिस्ट योगदान का गौरोभी उत्तरप्रदेश को प्राप्त है यहां भारत के Mobile Component के लगभग 55 प्रिस्ट निर्माता है भारत के लगभग 26 प्रिस्ट मोबाइल निर्माता उत्तरप्रदेश में क्रिया सील है ता 200 से धी ESTM कंपनिया प्रदेश में स्थित है राज्य सरकार सेमी कंड़क्टर मेनिफेक्चरिंग ता फेब यूनिट के लिए कलस्टर विक्षित कर रही है इसके अत्रिक उत्तरप्रदेश तेजी से भारत का डाटा सेंटर के प्रमुखब के रूप में भी उबर रहा है स्थार्टप इंडिया रैंकिंग में बारत सरकार द्वारा राज्य को लीडर स्टेट्स की स्टेड़ी में वर्विक्रत किया गया है उत्तरप्रदेश स्थार्टप इंडिया कारिक्रम के अंतरगत अब तक 7600 से धी स्थार्टप प्रजिक्रत किये गये हैं ताच्छे सेंटर अप एक्सिलेंस भी स्वीकृत किये गए हैं। प्रदेश में IIT कानपूर, IIT बियेच्यू, आयम लखनो, सहीत उच्चकुनत्ता बाले सैक्षनिक संस्थानों की पस्तिती, बेंचर काप्टलिस्ट, इंक्रिवेशन सेंटर, डेवलपर्स यों स्किल्ड डेवलमेंट के लिए अनेक औसर प्रदान करती हैं। जिसमें टेक्नलोजी ट्रांस्थवर्ड, R&D योम इनोवेशन को इसमें बढ़ावा मिलेगा। उत्तर प्रदेश में कौसल विकास संस्थानों योम एक्सेंज प्रोग्राम्स के लिए ब्यापक औसर भी प्रदान करता है। इस लाब में ब्रदी के लिए राज्य में कई और्दोगिक प्रयोजनाओं की युजना बनाई जा रही है। राज्य सरकार अनेक और्दोगिक प्रयोजनाओं को तेजी से विकास भी कर रही है। भारत में बिकसित किये जा रहे तो डिफेंस इंडस्टीरियल कॉरिडोर्स में से एक उत्तर ब्रदेश में बिकसित किया जा रहा है। यह उत्तर प्रदेश में आगरा अलीगर्ड कानपूर लखनो जहांसी और चित्रपूर के छै नोर्स में डिफेंस रेक्टर में निवेश यों ब्यापार के विवित आउसर प्रदान करता है माने प्रदान मंत्री जी द्वारा अलीगर्ड नोर्ड का अधगर्टन के आजा चुका है जबके अन्य नोर्स में भूमी आवंटन का कारे प्रदती पर है डिफेंस कोरिडोर के लखनो नोर्ड में ब्रमोस ता जहांसी नोर्ड में भारत डैनेमिक्स जैसी पर्यूशनाई अस्थापित की जा रही है यमना एक्सप्रेस वे के निकट राज्य का पहला मेडिकल डिवाइस पार्क विक्सित के जा रहा है इसी प्रकार यमना एक्स्प्रेस वे छेतर में फिल्म सीटी, ट्वाइ सीटी, आपेरल पार्क, हैंडी क्राप्ट पार्क, लॉजस्टिक हब भी विक्सित के जा रहे हैं अने प्रियोजनाओं में, ग्रेटर नुईडा में, IIT, GNL, बरेली में मेगा फूड पार्क, उननाओं में ट्रास कंगा सीटी, गोरकपुर में प्लास्टिक पार्क, गोरकपुर में ही कारमेंट पार्क, ताने एक फ्लेटेट फैक्ट्री परिश्टरों का भी विकास किया ज प्रतिश्प्रदी आकर्शक व्यम्स्टाहक प्रोचसान धाचा भी प्रदान किया है उत्रप्रदेश की नई और द्योगिक नीपी एक विकल्प आधारित मॉडल प्रदान करती है जो पादन रोजगार्यों निर्यात को प्रोचसाइट करती है सर्कुलर एकॉनोमी इन्फरस्ट्रेक्चर प्रोचेक्ट्स ता ग्रीन हाइडोजन सही ने छेत्रों को भी प्रोचसाइट किया जा रहा है हमारी नीटियों के अंतरकत मुख्यता राज्य में उद्योग विशिष्ट सेंटर आप एक्सिलेंस आर एंडी ता प्रेक्शन सुद्धाओं की स्थापना के लिए निवेश को प्रोचसाइट किया गया है हमारे राज्य के संकल्प के इन रूप अटल इंडिस्टियर इंफरस्ट्रक्चर मिसंद का भी प्रदेश में सुभारंब किया है उत्तर प्रदेश पीम गतिसक्ती नेशनल मास्टर प्लान को लागू करने वाले अग्रणी राज्यों में से है इस मास्टर प्लान के अंतरगत हमारी सरकार में प्रियोजना नियोजन के लिए महत्तपून 45 सेधिक लेयर्स को एकिर्ट कर लिया है उत्तर प्रदेश में आपकी गहरी रूची से मैं अभी भूत हूँ यहां पधार ने तो हमारा उत्सावर दन करने के लिए मैं आप सब का आभार वेक्ट करता हूँ हमारी राज्य में विद्यमान अपार और उस्वनों का लाब उठाने ता नए भारत के नए उत्तर प्रदेश की विकास स्यात्रा में सेभागी बनने के लिए मैं एक बार फिर से आप सब का हिर्दे से सागत करता हूँ धन्यबाद जय है